Hey guys what is up क्या हाल चाल है आप लोगों के? और दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने अपने चैनल पर एक वीडियो डाली थी Fire-Boltt Ring 2 जो कि एक कॉलिंग smart watch है। काफ़ी अच्छी खासी smart watch है, आप उसकी वीडियो चेक कर सकते हो। लेकिन उस वीडियो के नीचे बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि Fire-Boltt की एक और नई smart watch लॉन्च हुई है AMOLED display के साथ, और ये है Fire-Boltt incredible. तो इसका भी review कर दो। तो मैंने इन वॉचेस को यहाँ पर मंगा लिया था। जैसा आप देख सकते हो मेरे पास यहाँ पर दो fire boltt incredible है, और आज की वीडियो में हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, फीचर्स टेस्ट करेंगे और ये बताऊंगा ये वॉच आपको लेनी है या फिर नहीं, क्योंकि इस वॉच को मैं पिछले कुछ दिनों से यूज़ भी कर रहा हूँ। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग से। लेकिन उससे पहले जैसा आपने देखा मेरे पास ये दो वॉचेज़ हैं और इन दोनों वॉचेज़ का मैं इस वीडियो में गिव भी कर रहा हूँ। तो कैसे जीत सकते हो सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। और उसके अलावा आज की वीडियो का जो लाइक टारगेट हमेशा की तरह पाँच हज़ार लाइक का टारगेट है, तो जल्दी से लाइक का बटन दबा देना और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो आप स्टार्ट करते हैं इसके अनबॉक्सिंग से। तो ये रहा Fire-Boltt Ring 2 का बॉक्स, और यहाँ पर जैसा आप देख सकते हो ब्लैक वाले को तो मैं ऑलरेडी अनबॉक्स करके यूज़ कर ही रहा हूँ, तो इसको रखते हैं साइड में और ये आप लोगों के लिए। और उसके अलावा यहाँ पर ये जो दूसरा कलर है रोज़ गोल्ड, तो इसको अनबॉक्स कर लेते हैं जल्दी से। तो सबसे पहले जैसा देख सकते हो 1.3 इंचेस का आपको यहाँ पर AMOLED display मिलता है, सर्कुलर डायल वाली ये वॉच है और हमारे विराट कोहली जी यहाँ पर है। और उसके बाद यहाँ पर इसके कुछ फीचर्स वगैरह लिखे हैं। तो 1.3 इंचेस की जो डिस्प्ले की रेजोल्यूशन है वो है 360 बाई 360 पिक्सल, तो काफ़ी हाई रेजोल्यूशन डिस्प्ले है। उसके अलावा S P O two monitoring, heart rate monitoring, 24 sports mode और I P sixty eight की आपको यहाँ पर रेटिंग मिलती है, तो ये अच्छी बात है। पीछे की तरफ भी यहाँ पर इसके फीचर्स वगैरह है। तो 1.3 इंचेस का डिस्प्ले है, S P O two, watch faces, यहाँ पर सेवन डेज़ की बैटरी मिलेगी। उसके अलावा अलार्म और स्टॉप वॉच, स्लीप ट्रैकिंग, यहाँ पर म्यूजिक कंट्रोल भी कर सकते हो, वेदर अपडेट और यहाँ पर कैमरा कंट्रोल कर पाओगे। तो जल्दी से ये जो बॉक्स है इसे ओपन कर लेते हैं और देखते हैं हमारी वॉच। और वॉच है यहाँ पर कुछ इस तरह से पैकेजिंग में आती है, तो रोज़ गोल्ड कलर में कुछ इस तरह से दिखती है और इसके ऊपर एक स्टिकर लगा है, तो मैं इसको हटा देता हूँ। और जैसा आप देखते हो इसकी जो डिस्प्ले है यहाँ पर कुछ इस तरह से दिखती है सर्कुलर डायल में। तो वॉच को हम आगे देखेंगे, बाकी जो बॉक्स के कंटेंट है उसे यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर बॉक्स में आपको एक यूज़र मैनुअल मिलता है, तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी, कैसे यहाँ पर इसके फंक्शंस वगैरह हैं, लेकिन वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। उसके अलावा यहाँ पर बहुत सारे कार्ड हैं, तो इसमें वारंटी इन्फॉर्मेशन, सब्सक्रिप्शंस, ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर एक चार्जिंग केबल है जो कि एक मैग्नेटिक पोगो कनेक्टर वाली चार्जिंग केबल रहती है, जिसकी मदद से आप ये जो वॉच है इसे चार्ज कर सकते हो। तो ये तो थे बॉक्स के कंटेंट, और अब आ जाते हैं हमारी वॉच की तरफ। तो ये है Fire-Boltt Incredible, और वॉच जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर ये रोज़ गोल्ड में काफ़ी बढ़िया लग रही है, काफ़ी प्रीमियम सी लग रही है। और उसके अलावा जैसा आप देख सकते हो जो वॉच है वो काफ़ी स्लिम है, तो यहाँ पर काफ़ी बढ़िया लग रही है। और उसके अलावा जो यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी आपको मिलती है वो यहाँ पर मेटल की मिलती है, तो ये भी काफ़ी बढ़िया है। तो काफ़ी प्रीमियम सी लगती है सर्कुलर डायल में वॉच। बाकी अगर मैं इसके ओवरव्यू की बात करूँ तो फ्रंट में जैसा आप देख ही सकते हो ये 1.3 इंच की स्क्रीन है, इसको ऑन करेंगे देखेंगे। उसके अलावा यहाँ पर एक क्राउन बटन है, तो यहाँ पर इसकी मदद से आप इसके जो फंक्शन वगैरह एक्सेस कर सकते हो। और पीछे की तरफ इसके जो चार्जिंग पॉइंट, यहाँ पर S P O two, heart rate sensor है। और ये जो पार्ट है ये यहाँ पर पॉलीकार्बोनेट है, प्लास्टिक है, तो यहाँ पर आपको फ्रेम मेटल का मिलता है। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर अगर मैं इसके स्ट्रैप्स की बात करूँ तो स्ट्रैप्स यहाँ पर काफ़ी सॉफ्ट हैं, सिलिकॉन स्ट्रैप्स आपको मिलेंगे और कलर भी यहाँ पर काफ़ी बढ़िया लग रहा है। और यहाँ पर ये जो इसका बकल है ये भी यहाँ पर मेटल का आपको मिलता है। और ये जो स्ट्रैप्स है ये रिप्लेसेबल स्ट्रैप्स हैं, तो यहाँ पर आप इजीली किसी भी 22 mm वाले स्ट्रैप के साथ इसको रिप्लेस कर सकते हो। तो डिज़ाइन और जो बिल्ड है यहाँ पर fire boltt incredible की ये काफ़ी बढ़िया लगी, काफ़ी प्रीमियम सी लगती है और काफ़ी स्लीक सा डिज़ाइन है। और ये जो रोज़ गोल्ड कलर है ये मुझे लगता है कि फीमेल को ज़्यादा पसंद आएगा। यहाँ पर ब्लैक कलर में भी ये काफ़ी अच्छी लगती है, काफ़ी प्रीमियम लगती है। तो आपको कौन सा कलर अच्छा लग रहा है इसमें, ये रोज़ गोल्ड या फिर ये ब्लैक, ये आप मुझे कमेंट करके बताओ। लेकिन अब जल्दी से ये जो वॉच है इसे ऑन कर लेते हैं और इसके फीचर्स हैं उसे यहाँ पर चेक करते हैं। तो वॉच को ऑन करने के लिए आपको ये जो पावर वाला बटन है इसे प्रेस करके रखना है। और यहाँ पर ये जो वॉच है जैसा आप देखते हो fire boltt की ब्रांडिंग आ गई है। और सबसे पहले यहाँ पर हमारे विराट कोहली जी आपको दिखेंगे। और जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर जो स्क्रीन है वो काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर आपको AMOLED display मिलता है, तो काफ़ी पंची से कलर है, डीप आपको ब्लैक देखने को मिलेंगे। और स्क्रीन की क्वालिटी मुझे काफ़ी सही लगी है, काफ़ी शार्प डिस्प्ले है। लेकिन इस वॉच को यूज़ करने से पहले अपने फ़ोन में आपको एक ऐप इंस्टॉल करनी है जिसका नाम है द फिट, और मैं इसको ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ क्योंकि मैं इस वॉच को पिछले कुछ दिनों से यूज़ कर रहा था। लेकिन ऐप की जो फंक्शनैलिटीज है हम उसको आगे देखेंगे क्योंकि ऐप भी इंपॉर्टेंट रहती है, बहुत सारी चीज़ें आप ऐप के थ्रू भी कस्टमाइज कर सकते हो। तो स्क्रीन यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है जैसा आप ऑलरेडी देख चुके हो। लेकिन यहाँ पर अगर मैं इस वॉच के फंक्शंस की बात करूँ तो डिफॉल्ट वॉच फेस कुछ इस तरह से आपको मिलता है। लेकिन अगर आपको ये चेंज करना है तो आपको उसकी स्क्रीन को होल्ड करके रखना है और यहाँ पर आपको कुछ डिफॉल्ट वॉच फेसेस आपको देखने को मिल जाएंगे। तो कुछ यहाँ पर इस तरह से आपके जो वॉच फेसेस हैं और इसके अलावा आप इसके ऐप के थ्रू भी जो वॉच फेसेस हैं उसे इंस्टॉल कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर ये वाला लगा देता हूँ और काफ़ी बढ़िया लग रहा है ये वाला भी। उसके बाद होम स्क्रीन से अगर आप ऊपर से नीचे की तरफ स्वाइप करते हो तो आपके क्विक टॉगल बटन हैं। तो यहाँ पर date, date, connection status, battery status देख सकते हो। साथ में आपका जो करंट एरिया का वेदर दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पर कुछ आइकन्स हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बैटरी सेविंग का ऑप्शन है। तो जैसे आप इसको ऑन करोगे तो स्क्रीन की ब्राइटनेस कम हो जाती है, वाइब्रेशन वगैरह ये यहाँ पर डिसेबल कर देता है तो बैटरी बच जाती है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर म्यूजिक कंट्रोल का है, तो म्यूजिक कंट्रोल वगैरह कर सकते हो, लेकिन इसको आगे टेस्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है फ्लैश का, तो आपकी स्क्रीन है वो वाइट हो जाती है और अंधेरे में एक तरह से फ्लैश की तरह ये काम कर लेती है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर वाइब्रेशन का है, तो आपको वाइब्रेशन इनेबल रखनी है या फिर डिसेबल रखनी है तो आप यहाँ से कर सकते हो। और यहाँ पर उसके बाद ब्राइटनेस का ऑप्शन है, तो यहाँ पर ये AMOLED display है तो यहाँ पर अभी हाफ ब्राइटनेस पे है, लेकिन अगर मैं इसको फुल करता हूँ तो ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी खासी है और इंडोर आउटडोर में यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो वापस से मैं इसको हाफ पे ही रख देता हूँ। और यहाँ पर लास्ट ऑप्शन है वो है सेटिंग का, लेकिन सेटिंग को हम आगे देखेंगे। उसके अलावा होम स्क्रीन पर अगर आप लेफ्ट से राइट की तरफ स्वाइप करते हो तो आपके शॉर्टकट कार्ड्स आते हैं और ये आपके जो एक्टिविटी वाले रिंग रहती है, लेकिन किसी रीजन की वजह से ये जो एक्टिविटी रिंग है हमेशा फुल ही दिखा रहा है, कोई बग वगैरह है, होपफुली यहाँ पर अपग्रेड के थ्रू कुछ यहाँ पर फिक्स हो। लेकिन अगर आप इसको स्वाइप करते हो तो नीचे आपके जो ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन दिख जाएगी, तो कितने आपने स्टेप्स काउंट किए वो यहाँ पर आप दिख जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर लास्ट नाइट की जो स्लीप ट्रैकिंग है वो भी आप यहाँ से देख सकते हो और कितना आपने जो वर्कआउट वगैरह किया वो यहाँ पर आप देख पाओगे। लेकिन अगर आपको और हिस्ट्री वगैरह देखनी है या फिर और डिटेल देखनी है तो किसी पे भी आप टैप कर दो और यहाँ पर आपको जो आपके स्टेप्स काउंट, कैलोरी बर्न, कितना डिस्टेंस कवर किया और भी आप जो ग्राफ के थ्रू इन्फॉर्मेशन देख सकते हो लास्ट ट्वेंटी फोर आवर का, और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है लास्ट सेवन डेज़ का जो ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने कुछ टाइम पहले इसको पहना था तो वो ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन दिखा रहा है। और उसके अलावा वापस से जाते हैं और स्लीप ट्रैकिंग में भी यहाँ पर आप देख सकते हो पिछले कुछ दिन की जो स्लीप है, डीप स्लीप, लाइट स्लीप, तो यहाँ से आप देख सकते हो हिस्ट्री वगैरह। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पर इन्फॉर्मेशन आपको मिल रही है। और उसके बाद अगर आप और स्वाइप करोगे यहाँ पर तो आपको हार्ट रेट मॉनिटरिंग है, तो इसको हम आगे चेक करेंगे जब मैं इसको पहनूंगा। और S P O two monitoring भी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, तो इसको भी हम चेक करेंगे। ऑब्वियसली इसके लिए मुझे इसको पहनना होगा। बाकी और स्वाइप करोगे तो यहाँ पर आपके पास ब्रीथ कंट्रोल का भी ऑप्शन है, तो अगर आप योगा वगैरह करते हो, ब्रीथ कंट्रोल करना चाहते हो तो यहाँ से आप वो स्टार्ट वगैरह कर सकते हो। और यहाँ पर ये इनहेल और एक्सहेल करने को बोलता है और जो वॉच है वो भी वाइब्रेट होती है, तो ये भी अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ पर और स्वाइप करोगे तो आपके पास यहाँ पर जो म्यूजिक कंट्रोल का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आप प्ले पॉज कर सकते हो, नेक्स्ट प्रीवियस जा सकते हो। तो इसको भी एक बार यहाँ पर टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं प्ले के बटन पर टैप करता हूँ तो यहाँ पर सॉन्ग बजना शुरू हो गया है और यहाँ पर मैं नेक्स्ट सॉन्ग पे भी जा सकता हूँ या फिर प्रीवियस सॉन्ग पे भी आ सकता हूँ। उसके अलावा वॉल्यूम घटाना बढ़ाना है तो वो भी आपको यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप वॉल्यूम या इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हो वॉच से ही। उसके बाद और स्वाइप करोगे तो वापस आप होम पेज पे आ गए हो। लेकिन अगर आप यहाँ पर लेफ्ट से राइट की तरफ स्वाइप करते हो तो आपके यहाँ पर एक सर्कुलर सा यहाँ पर आइकन से बने हुए हैं बहुत सारे। तो ये इसका मेन्यू है और सारे फंक्शंस आप यहाँ पर देख पाओगे। और किसी चीज़ को भी अगर आपको सेलेक्ट करना है तो आपको इस तरह से इसको डायल करना है और यहाँ पर जो भी आपको सेलेक्ट करना है तो आप इस पर टैप कर दो तो सेलेक्ट हो जाएगा। और लेकिन ये जो मेन्यू है थोड़ा सा यहाँ पर कंफ्यूजिंग सा भी लग सकता है, लेकिन अगर आप नीचे से ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो भी यहाँ पर आपको एक मेन्यू दिया हुआ है और जितने भी फंक्शंस रहेंगे वो आप यहाँ से भी एक्सेस कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पर स्टेप काउंट्स है, तो जैसे आप यहाँ पर जितने भी ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हो, स्लीप ट्रैकिंग आप यहाँ पर भी देख पाओगे, हार्ट रेट मॉनिटरिंग, एक्सरसाइज, तो इसमें आपको जो स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं वो अट्ठाईस के करीब स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हो। Hiking, running, cycling, skipping, badminton, तो बहुत सारे हैं, मैं यहाँ पर सारे तो नहीं पढ़ूंगा, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हो क्रिकेट, कबड्डी भी आपको यहाँ पर मिलता है। उसके अलावा S P O two monitoring, weather की इन्फॉर्मेशन, जैसा मैंने आपको बताया था कि करंट एरिया का वेदर आप यहाँ पर देख पाओगे, और साथ में आपको यहाँ पर नेक्स्ट सेवन डेज़ का जो फोरकास्ट है वो भी आप यहाँ पर देख पाओगे। तो फ्राइडे को अभी बारिश होने वाली है यहाँ पर, तो अच्छी बात है, गर्मी काफ़ी हो गई है। उसके अलावा नोटिफिकेशन है, तो उसके लिए आपको यहाँ से जाना होगा, क्योंकि एक चीज़ है जो मैंने नोटिस करी है कि इस वॉच में आप होम पेज से कहीं से भी नोटिफिकेशन एक्सेस नहीं कर सकते हो। चाहे आप लेफ्ट से राइट की तरफ जाओ तो भी मेन्यू आता है, और नीचे से ऊपर की तरफ जाओ तो भी मेन्यू आता है। तो दो दो मेन्यू आपको यहाँ पर मिलते हैं जो मुझे थोड़े से अननेसेसरी लगे। नीचे से ऊपर की तरफ यहाँ पर एक तरह से शायद नोटिफिकेशन दे देते, लेकिन नोटिफिकेशन आपको यहाँ से एक्सेस करनी होगी मेन्यू में जाकर। उसके अलावा यहाँ पर शटर का ऑप्शन है, तो अपने फ़ोन का कैमरा कंट्रोल कर सकते हो यहाँ से। प्लेयर हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ब्रीथ कंट्रोल कर सकते हो, फ्लैश लाइट ऑलरेडी देख चुके हैं। और उसके अलावा इस वॉच में भी आपको गेम्स दी हुई हैं, तो यहाँ पर आपको दो गेम्स दी हुई हैं। एक है यंग बर्ड, जो बेसिकली एक तरह से फ्लैपी बर्ड की तरह है, तो यहाँ पर आप टैप टैप करके जो गेम्स हैं उसे खेल सकते हो। वॉचेज़ में एक तरह से टैप टैप या फिर स्वाइप करके आप गेम्स खेल पाओगे, तो ये कुछ इस तरह की गेम है। और उसके अलावा यहाँ पर जो दूसरी गेम है वो है ट्वेंटी फोर फोर्टी एट, तो इसमें भी जो नंबर कॉम्बिनेशन बनाना होता है और स्वाइप स्वाइप करके आप इस तरह से खेल पाओगे इसमें। तो ये कुछ दो इसमें आपको गेम्स मिलती हैं। और उसके अलावा लास्ट जो ऑप्शन है वो यहाँ पर है सेटिंग का। तो सेटिंग में सबसे पहले यहाँ पर स्टॉप वॉच है, अलार्म्स हैं, तो अलार्म्स वगैरह आप यहीं से लगा सकते हो। और उसके अलावा यहाँ पर टाइमर का ऑप्शन दिया हुआ है, स्क्रीन क्लॉक का ऑप्शन है। तो इस वॉच में ऑब्वियसली आपको AMOLED मिलता है, तो आपको जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन दिया हुआ है। तो जैसे यहाँ पर आप डिजिटल क्लॉक चूज़ करो या फिर एनालॉग, तो मैं अगर डिजिटल क्लॉक चूज़ करता हूँ तो बोल रहा है बैटरी ज़्यादा कंज्यूम करेगा अगर आप ये इनेबल करते हो। और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर ये डिजिटल वाला कुछ इस तरह से दिखता है। और यहाँ पर डबल टैप करके आप ये स्क्रीन वेक नहीं कर सकते। इवन अगर आपको स्क्रीन ऑफ करनी है तो कहीं AMOLED display में होता है कि अपनी स्क्रीन पर इस तरह से पूरा कवर कर दो तो स्क्रीन ऑफ हो जाती है, लेकिन वो ऑप्शन आपको यहाँ नहीं मिलता। उसके अलावा दूसरा जो ऑप्शन है वो है यहाँ पर एनालॉग का, तो उसको भी एक बार चेक कर लेते हैं। और एनालॉग में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, वो कुछ इस तरह से दिखता है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है ब्राइटनेस का, वाइब्रेशन यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। थिएटर मोड बेसिकली आपको नोटिफिकेशन वगैरह नहीं आएगी कई बार मूवी वगैरह देखते हुए। रीसेट का ऑप्शन है, पावर ऑफ का ऑप्शन है, about, app download, find phone का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये तो बात हुई fire boltt incredible के फीचर्स के बारे में, और फीचर्स वाइज वैसे काफ़ी बढ़िया है। और यहाँ पर जो स्क्रीन मुझे काफ़ी बढ़िया लगी है इसकी, काफ़ी अच्छी है AMOLED display, और साथ में यहाँ पर यूआई काफ़ी स्मूथ है, वो एक चीज़ है। लेकिन कुछ कुछ चीज़ें हैं जैसे कि यहाँ पर आपको जो मेन्यू है वो यहाँ पर काफ़ी बढ़िया मिलता है, काफ़ी यूनिक सा मेन्यू है इस तरह से सर्कुलर डायल वाला। लेकिन आपको यहाँ पर दो मेन्यू मिलते हैं, आपको नोटिफिकेशन का पैनल नहीं दिया हुआ है, तो नोटिफिकेशन के लिए आपको मेन्यू में जाना पड़ता है। तो वो एक चीज़ मुझे यूज़र फ्रेंडली नहीं लगी। मेरे को लगता है कि दो मेन्यू यहाँ पर अननेसेसरी है, एक ही मेन्यू में से काम चल सकता था। और उसके अलावा कुछ थोड़े बहुत जैसे ये बग हैं, जैसे ये वाला जो कार्ड है, ये शॉर्टकट कार्ड रहता है एक्टिविटी वाला। होना तो ये चाहिए कि जैसे जैसे आप एक्टिविटी कर रहे हो तो ये रिंग्स अपने आप से कंप्लीट हो जाए, लेकिन यहाँ पर I think ये कोई बग है तो कोई अपडेट वगैरह आएगा तो उससे फिक्स हो सकता है ये। बाकी फीचर्स इस वॉच के काफ़ी बढ़िया है, यूआई काफ़ी स्मूथ है और डिस्प्ले भी काफ़ी बढ़िया लगा मुझे। लेकिन अब मैं इसको जल्दी से एक बार पहन लेता हूँ और इसका जो हार्ट रेट सेंसर है, एस पी ओ टू है, उसको यहाँ पर चेक कर लेते हैं। और पहनने के बाद ये जो वॉच है, जैसा आप देख सकते हो इन हैंड फील है उसकी कुछ ऐसे ही रहती है और दिखने में काफ़ी सही लग रही है, काफ़ी प्रीमियम सी लग रही है ये वॉच। लेकिन अगर मैं इसके कंफर्ट लेवल की बात करूँ तो कंफर्ट लेवल भी यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी सॉफ्ट है यहाँ पर जो स्ट्रैप्स हैं और काफ़ी लाइट वेट और स्लीक डिज़ाइन है। तो रात को पहनकर सोना चाहते हो स्लीप ट्रैकिंग के लिए तो वो भी आप पहन सकते हो। लेकिन इसके अलावा इसका एस पी ओ टू और हार्ट रेट है उसको यहाँ पर मेजर कर लेते हैं। तो यहाँ पर स्वाइप करके आपको हार्ट रेट मेजर करना होगा और यहाँ पर इसने मेरा जो हार्ट रेट है उसे बता दिया है एटी सेवन बीट्स पर मिनट। और मैं इसको कुछ टाइम से टेस्ट कर रहा हूँ और ऑलमोस्ट यहाँ पर काफ़ी अच्छी खासी एक्यूरेसी है। और उसके बाद आप स्वाइप करोगे तो आपका एस पी ओ टू का रीडिंग्स है, आप यहाँ से टेस्ट कर सकते हो। और ये मेरे ब्लड में जो ऑक्सीजन का लेवल है उसे बताएगा। लेकिन मैं हर बार की तरह बोलता हूँ ये कोई मेडिकल इक्विपमेंट नहीं है, आप सिर्फ इनको आइडिया लेने के लिए यूज़ करो तो बेटर रहेगा। और यहाँ पर इसने मेरा जो ऑक्सीजन का लेवल बता दिया है वो बता दिया है नाइन्टी सेवन परसेंट और ये भी मैं बोलूँगा कि काफ़ी हद तक सही है। लेकिन उसके अलावा इसको टेबल पर रख के भी चेक कर रहे थे कि टेबल की हार्ट रेट और एस पी ओ टू उसे मेजर कर पाता है या फिर नहीं। तो यहाँ पर हार्ट रेट है उसे यहाँ पर इसने मेजर नहीं किया और पहनने को बोल रहा है। उसके अलावा इसका जो एस पी ओ टू है उसको भी यहाँ पर चेक कर लेते हैं और टेबल का जो ऑक्सीजन लेवल है वो भी यहाँ पर ये मेजर नहीं कर रहा है। तो दोनों के लिए आपको इसको पहनना होगा। उसके बाद एसएमएस और कॉल नोटिफिकेशन की बात करूँ तो कॉल आने पर यहाँ पर कॉलर का नाम आएगा, कॉल आप काट सकते हो या फिर साइलेंट कर सकते हो, तो मैं कॉल इसे काट देता हूँ। और एसएमएस नोटिफिकेशन की बात करूँ तो वो कुछ इस तरह से आपको मिलेगी और यहाँ पर आपको इमोजी का सपोर्ट नहीं मिलता है और ना ही आप यहाँ पर क्विक रिप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों ये तो बात हुई fire bolt incredible smart watch के फीचर्स वगैरह के बारे में जो कि मैं बोलूँगा कि काफ़ी सही है कुछ कुछ चीज़ें हैं जो मैं ऑलरेडी आपको मेंशन कर चुका हूँ। लेकिन इसके अलावा जैसे मैंने बताया था आपको एक ऐप इंस्टॉल करनी है द फिट और उसको मैंने यहाँ पर इनक्रेडिबल रिंग टू की वीडियो में भी काफ़ी अच्छे से कवर किया है। तो अगर आपने ऐप के बारे में जानना है तो आप वो वीडियो चेकआउट कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये तो है fire bolt ring two definitely जो इसका प्राइस है चार हज़ार रुपये तो उसके हिसाब से आपको काफ़ी अच्छी खासी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा यूआई है स्क्रीन यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है AMOLED display और सर्कुलर डिज़ाइन के साथ ये जो वॉच है काफ़ी बढ़िया लगती है। बहुत सारे लोग सर्कुलर डिस्प्ले प्रेफर करते हैं मैं पर्सनली स्क्वायर डिस्प्ले ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, लेकिन आप कौन सा प्रेफर करते हो सर्कुलर या फिर स्क्वायर वो आप मुझे कॉमेंट करके बताओ। लेकिन उसके अलावा अगर बात करें इसकी एक्यूरेसी के बारे में तो यहाँ पर जो ट्रैकिंग इन्फॉर्मेशन की जो एक्यूरेसी है वो यहाँ पर ठीक ठाक है। Heart rate sensor S में मुझे यहाँ पर कोई इशू नहीं दिखा। लेकिन इसके अलावा मैंने इसको सोते हुए पहना हुआ है स्लीप ट्रैकिंग के लिए और यहाँ पर मैं बोलूँगा कि जो स्लीप ट्रैकिंग है वो यहाँ पर थोड़ी सी इनएक्यूरेट सी लगी, क्योंकि सोने से पहले अगर जैसे मैं मूवी वगैरह देख रहा हूँ तो वो मूवी देखने का जो टाइम था उसको भी एक तरह से स्लीप की तरह काउंट कर रहा था, तो वो मुझे थोड़ा सा इनएक्यूरेट लगा। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर स्टेप्स काउंट है वो यहाँ पर ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट भी नहीं बोलूँगा, लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक एवरेजली वो काउंट कर लेता है। तो ओवरऑल दोस्तों ये थी fire boltt incredible. आपको कैसी लगी ये स्मार्ट वॉचेज वो आप मुझे कमेंट करके बताओ, और अगर आपने इसको खरीदना होगा तो मैंने इसका लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया, आप जाकर चेकआउट कर सकते हो। लेकिन उसके अलावा जैसे मैंने बताया था इन दोनों स्मार्ट वॉचेस का मैं इस वीडियो में गिव अवे कर रहा हूँ। तो इन वॉचेस को जीतने के लिए काफी सिंपल से स्टेप्स हैं। सबसे पहले तो आज की वीडियो का जो लाइक टारगेट है वो है पाँच हज़ार लाइक, तो जल्दी से लाइक का बटन दबा दो। और उसके बाद मैंने इस वीडियो में आपसे एक क्वेश्चन पूछा है तो उसको आपको कमेंट करके नीचे आंसर करना है। और जैसे यहाँ पर पाँच हज़ार लाइक हमारा टारगेट कंप्लीट होता है तो यहाँ पर मैं दो विनर चूज करूंगा और ये जो वॉचेस हैं उनको गिव में मिल जाएंगी। तो जल्दी से लाइक का बटन दबा दो और नीचे कमेंट कर दो। तो आपको कैसी लगी ये fire boltt incredible, ये आप मुझे कमेंट करके बताओ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया वीडियो लाइक कर देना, और इस तरह का कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं इसी तरह की एक और एक्साइटिंग वीडियो के साथ, और मैं aman आपको मिलूंगा अगली बार।